हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं यशिका चौहान स्वागत करती हूँ आपका आपके यूट्यूब चैनल student-india पे। तो आज हम इस वीडियो के अंदर लिंग के बारे में पढ़ेंगे कि लिंग क्या होते हैं। तो देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अब ये लिंग जो है ये क्या होते हैं, देखो वैसे तो हम लिंग जो है हमारे बचपन से पढ़ते आए हुए हैं, थर्ड क्लास से फोर्थ क्लास से। वहाँ सिर्फ एक बात बताई गई थी कि जो लिंग होते हैं वो स्त्री और पुरुष जाति का बोध कराते हैं। बिल्कुल यही है, यहाँ पे उसकी परिभाषा भी वही है कि ऐसे सब संज्ञा शब्द जो स्त्री और पुरुष जाति का बोध कराए। अब लिंग के दो भेद थे, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। जो पुरुष जाति का बोध कराए उसे हमने पुल्लिंग कहा था, और जो स्त्री जाति का बोध कराए उसे स्त्रीलिंग कहा था। यही है। और हमने बहुत से लिंग बदल के भी देखे थे, जैसे माता का पिता किया था, भाई का बहन किया था, ऐसे बहुत से लिंग हमने बदल के भी देखे थे। वही है मामा मामी चाचा चाची ताऊ ताई, यही सब है, ठीक है। बस अभी यहाँ थोड़ी सी जब आप हाई लेवल पे आओगे थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला क्या डाल दिया कि जो ऑब्जेक्ट होते हैं उन्हें भी इसमें डाल दिया। ऑब्जेक्ट मतलब ये रहे चित्र, फल, फल तो वैसे ऑब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट भी है मान के चलो इसे, हवा, पुस्तक, सब्जी, समीर, ये है क्या हम नहीं जानते। कुछ चीज़ों को तो हम नाम से बता देंगे। अगर आपको बोल दिया मामा तो आप बता दोगे हाँ ये पुल्लिंग है, बोल दिया मामी ये स्त्रीलिंग है। कुछ चीजें आप बता देते हो सिर्फ बोलने से ही, लेकिन कुछ चीजें अगर आपको बोल दिया भाई पंखा बताओ क्या है, पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, क्या करोगे? बस कुछ नहीं, कुछ नहीं करना, आपको एक छोटा वाक्य बना लेना है। पंखा चल रहा है, रहा है, अगर वो एक स्त्रीलिंग होती तो पीछे रही है आता, लेकिन वाक्य बनाए तो क्या है, पंखा चल रहा है। आप बोल सकते हो पंखा चल रही है, नहीं पंखा चल रहा है तो मतलब वो क्या है, पुल्लिंग है। ऐसे ही चित्र, ये चित्र बहुत अच्छा है तो मतलब क्या है, ये एक पुल्लिंग है। पुस्तक बहुत अच्छी है या पुस्तक वहां रखी है, दोनों वाक्य में ये किसका बोध हो रहा है, हमें स्त्रीलिंग का बोध हो रहा है। बस ऐसे ही छोटे-छोटे वाक्य बनाने हैं जिससे आपको पता चल जाए कि ये स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है। अगला आता है फल। हमें ताजा फल खाने चाहिए, ताजा फल खाने, ये किसका बोध करा रहा है, पुल्लिंग का। ताजा सब्जी खानी चाहिए। फल और सब्जी में क्या अंतर है? सिर्फ सब्जी क्या अंतर है कि फल मीठे होते हैं, सब्जी थोड़ा पकाने के बाद बनानी पड़ती है, ये अंतर होते हैं। लेकिन अगर आप इसको वाक्य में प्रयोग करते हो तो ये आपको पुल्लिंग की ओर दर्शाएगा, और वहीं अगर इसको आप प्रयोग करोगे वाक्य में तो ये आपको स्त्रीलिंग की तरफ दर्शाएगी। ऐसे ही वाक्यों में आपको प्रयोग करना है और पता करना है कि वो पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है। याद रखना, वाक्य ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है, ज्यादा बड़ा वाक्य नहीं बनाना है, सिर्फ छोटा सा वाक्य जिसे समझ में आ जाए कि हाँ ये पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है। अगला आता है हवा या वायु। हवा चल रही है, क्या है ये? स्त्रीलिंग। अभी आपने बोला हवा चल रही है तो स्त्रीलिंग है, तो ये क्या है हमारा? स्त्रीलिंग। वही समीर चल रहा है, ये आ गया हमारा क्या? पुल्लिंग। ठीक है, समीर चल रहा है, हवा या फिर वायु चल रही है। अब समीर और हवा ये वायु तीनों एक ही चीज होती है। पर्यायवाची शब्द आपने सुनोगे तो वहां ये तीनों चारों एक ही चीज होती है। समीर, हवा, वायु, पवन, ये सब एक ही होता है। ठीक है, लेकिन वही इनको वाक्य में जब हम प्रयोग करते हैं तो पता चलता है कि क्या स्त्रीलिंग है क्या पुल्लिंग है। अब क्या आते हैं कपड़े। कपड़े क्या है? कपड़े अच्छे हैं, क्या है फिर ये? अब आप बोलोगे ना कपड़े अच्छी है, अच्छे हैं मतलब पुल्लिंग है। ठीक है, फोन, फोन वहां रखा है, क्या हो गया फिर ये हमारा पुल्लिंग हो गया। ऐसे आप किसी भी चीज को वाक्य में प्रयोग करके बता सकते हो कि वह पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है। बस ये छोटा सा टॉपिक था, ज्यादा बड़ा नहीं है। हम इस टॉपिक को बचपन से सीखते आए हैं। लिंग किसे कहते हैं? जो हमें स्त्री और पुरुष जाति का बोध कराए, लिंग कहते हैं। बचपन से सीखा है। इसके दो भेद भी हमने सीखे हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। स्त्रीलिंग जो स्त्री जाति का बोध कराए और पुल्लिंग जो पुरुष जाति का बोध कराए, बस यही होता है। लेकिन हम बचपन से सीखते आए थे मामा मामी, ये मतलब छोटे मोटे शब्द थे जिन्हें हम बता सकते थे, लेकिन जो अब है वो थोड़ा सा क्या है बढ़ा दिया गया है। ऑब्जेक्ट का भी बताना पड़ता है आपको, उसको वाक्य में प्रयोग करके बताना होगा। ठीक है, अब कुछ ऐसे शब्द होते हैं जैसे कोयल, हम कोयल से क्या लगाएंगे भाई, हाँ ये स्त्रीलिंग है। कोआ ये क्या है, एक पुल्लिंग है, लेकिन उनमें भी तो जातियाँ होती है। कोयल हमारी जरूरी थोड़ा ना स्त्रीलिंग है, नर भी होते हैं बहुत सारे, तो इन्हें कैसे, अगर आपको बोल दिया जाए कोयल तो आप डायरेक्ट लिखोगे कि ये क्या है, एक स्त्रीलिंग है। लेकिन वही अगर इसके आगे लगा दिया जाए नर, तो मतलब ये क्या है, एक पुल्लिंग है। और अगर आपसे कोई पूछे कि इसका लिंग बताओ, तो नर की जगह आप क्या कर दोगे, मादा। नर कोयल का उल्टा हो जाएगा मादा कोयल, फिर कह देंगे नर कोयल का पुल्लिंग लिंग हो जाएगा मादा कोयल। ठीक है, ऐसे बहुत सारे होते हैं, चीता, नर चीता, मादा चीता। अब जैसे शेर है, ये सबसे अलग है। शेर का आप लिंग बताओगे शेरनी, क्या चीता का आप बता सकते हो चीता नहीं, कितना अजीब है, है ना। तो वही बात है, कई की जगह नर और मादा लगा के बा, बात करते हैं और कई जगह हम उसका उल्टा कर देते हैं, शेर शेरनी है। और चीता में क्या होता है, नर चीता मादा चीता, नर कोयल मादा कोयल, नर कोआ मादा कोआ, ऐसे। ठीक है, बहुत से शब्द होते हैं कई, अब कई पशु पक्षियों के आगे नर मादा से बात की जाती है तो कई हम कन्वर्ट कर देते हैं। ये थे लिंग। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें। कोई डाउट रह जाए कमेंट सेक्शन में बताएं। Thanks for watching my video.